मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि मिथुन राशि वालों का आने वाला बहत्तर घंटा कैसा बीतेगा। आने वाले बहत्तर घंटों के दौरान मिथुन राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, आने वाले बहत्तर घंटे के दौरान आपको अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा। आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों, तो आने वाले बहत्तर घंटों के दौरान आपको नशा पान को, धूम्रपान को आपको त्यागना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो इस अवधि के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। दोस्तों, आने वाले बहत्तर घंटे के दौरान अगर आप किसी भी व्यक्ति के साथ धन संपत्ति का लेन देन करते हैं, पैसों का आदान प्रदान करते हैं, तो लेन देन करने से पहले सामने वाले व्यक्ति के बारे में आपको सारी बातें पता करनी होगी, क्योंकि इन बहत्तर घंटों के दौरान अगर आप किसी भी व्यक्ति के साथ जल्दीबाजी में धन संपत्ति का लेन देन करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, आने वाले बहत्तर घंटों से पहले अगर आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के क्षेत्र में अगर आपका कोई भी महत्वपूर्ण काम अधूरा था तो उस अधूरे काम को आपको पूरा करना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका व्यापार, आपका व्यवसाय बहुत ज़्यादा खराब होगा। मित्रों, आने वाले बहत्तर घंटों के दौरान ऐसी संभावनाएं हैं कि छोटी-मोटी बातों को लेकर आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा होगा।
आपका स्वभाव बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा होगा। छोटी मोटी बातों के कारण आप सामने वाले व्यक्ति के साथ झगड़ा करना शुरू कर देंगे, लेकिन इन आदतों पर आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले बहत्तर घंटों के दौरान परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। तो मित्रों, यही था आपके आने वाले बहत्तर घंटों का राशिफल। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें और अपने आने वाले समय को बेहतर और शानदार बना सकें। धन्यवाद।